हेलो फ्रेंड्स, आप सबका हमारे pushpanjali गार्डन में बहुत बहुत स्वागत है। mogra plant गर्मियों का बहुत ही खूबसूरत पौधा है। ये गर्मियों में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है और खुशबू से भरपूर रहता है। अगर आपके गार्डन में एक भी पौधा है तो इससे आपका गार्डन पूरा महक जाएगा। ये बहुत ही हैवी फीडर होता है, तो इसको हमें बहुत ज़्यादा खाद देनी पड़ती है, तभी इसमें अच्छी फ्लावरिंग होती है फ्रेंड्स। तो अप्रैल मई में तो काफ़ी टेम्परेचर हाई हो जाता है, तो इस समय हम इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र देते हैं तो इसमें अच्छे भर भर के फ्लावरिंग आती है और इसके कलियां और फूल गिरते भी नहीं हैं पौधों से और इनमें काफ़ी खुशबू भी आती है। इसको आप ज़मीन में लगाएं, चाहे पंद्रह इंच या बारह इंच के पॉट में लगाएं तो बहुत अच्छे से ये फ्लावरिंग करता है। देखिए फ्रेंड, ये प्लांट मेरा देखिए पंद्रह इंच के पॉट में लगा हुआ है। काफ़ी देखिए घना है ऊपर तक और देखिए काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। तो इसमें हम पंद्रह दिन के अंदर एक लिक्विड फर्टिलाइज़र बना कर दे देते हैं और ठंडी में हमने इसमें सरसों की खली और फूलों से बना हुआ लिक्विड फर्टिलाइज़र दिया था, जिससे काफ़ी अच्छी इसकी ग्रोथ हो गई थी। और अब हम इसमें ऑनियन पील और फ्रेश चाय पत्ती को दो तीन तक भिगा करके उसके पानी को भी हमने ऑनियन पील में मिला लिया था। तो ये बहुत ही बेस्ट फर्टिलाइज़र है। तो पंद्रह दिन के अंदर हम इसको दे रहे हैं। देखिए सबसे पहले तो इसकी मिट्टी काफ़ी भुरभुरी और सूखी होनी चाहिए खाद देते समय। तो है देखिए हम एक सफाई कर ले रहे हैं इसकी, थोड़ी खरपतवार निकाल के इसकी मिट्टी मुलायम बना दे रहे हैं। अब हम इसमें फर्टिलाइज़र देंगे फ्रेंड। तो देखिए इसी प्रकार साफ सफाई हमने कर ली है इसकी। ये देखिए दो दिन तक भिगाया हुआ हमारा ये ओनियन पील है। ज़्यादा हम स्ट्रॉन्ग नहीं बनाएंगे क्योंकि फ्रेंड बहुत गर्मी पड़ रही है, तो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं बनाएंगे। दो दिन तक ही भिगाया है हमने। ये देखिए ऊपरी छिलके को ही भिगाया जाता है फ्रेंड, तो अच्छा रहता है। ये देखिए दो चम्मच हम फ्रेश चाय की पत्ती भिगा करके भी मिला लिए हैं इसमें। तो देखिए फ्रेंड ये लिक्विड फर्टिलाइज़र तैयार हो गया है। ये देखिए हमने 200 ग्राम ले लिया है ये बाल्टी में।
अब इसमें हम एक लीटर पानी इसमें मिक्स करेंगे, जैसे कि ये हल्का हो जाए। और गर्मी में पौधों को बहुत गर्म फर्टिलाइज़र नहीं देना चाहिए, तो हम इसको इसमें एक लीटर पानी मिक्स करेंगे। इसमें सल्फ़र और पोटेशियम और नाइट्रोजन बहुत भरपूर मात्रा में होता है, तो जो कि पौधों की ग्रोथ के लिए और फूलों के लिए बहुत अच्छा होता है। और चाय की पत्ती में नाइट्रोजन काफ़ी मात्रा में होता है, जिससे कि इनकी पत्तियाँ काफ़ी हरी भरी रहेंगी और इससे फूल भी नहीं झड़ते हैं फ्रेंड, और पौधों में ग्रोथ अच्छी होती है। तो देखिए फ्रेंड, सूखा गमला है मेरा, तो हमने मिट्टी भुरभुरी बना ली है। अब हम इसमें ये फर्टिलाइज़र डाल देंगे। ये देखिए, तो अभी इतनी गर्मी के मौसम में हमें गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं देना है, तो यही लिक्विड फर्टिलाइज़र हम दे दे रहे हैं, जिससे इन इसकी कमी भी पूरी हो जाएगी, सल्फ़र की, नाइट्रोजन की और फास्फोरस, और काफ़ी मात्रा में इसमें न्यूट्रिशंस मिलते हैं फ्रेंड, जो पौधों के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, हम डाल दे रहे हैं पौधों में। उसके बाद ही आपको दूसरे दिन पानी देना है, जैसे कि पौधे की जड़ों में अच्छी तरह फर्टिलाइज़र का असर हो जाए। तो देखिए मेरे, ये देखिए mogra plant में ऊपर तक देखिए फ्लावरिंग हो रही है फ्रेंड, और पत्तियां भी काफ़ी अच्छी हैं। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा।